आज की यूज वीडियो में अगेन हम निफ्टी को टेक्निकली अनलाइज करने वाल है और जानने वाल है कि निफ्टी का कल के ट्रेडिंग सेशन में क्या मोमेंटम हो सकता है फर्स्ट आम निफ्टी ये ट्रेंट को इलिटिफाई करेंगे हम इन दोनों चीजों को कमबाइन करके ये जानेगे कि कल के ट्रेडिंग सेशन में आपको अपनी ट्रेडिंग को किस तरीके से प्लाइन करना है हम स्टोब मार्टिंग से जोड़ी बहुत ही इंट्रेस्टिंग और इंफोर्मेटी वीडियो रेगलर बेसिस पर अफ्लोर करते हैं तो फिर्स्ट आफोल गाइज यहां पर हम निफ्टी के ट्रेंड को इडेनिफाई करते हैं और जानते हैं कि जो निफ्टी का पर्टिकलर ट्रेंड है वो किस डारेक्शन में मोमेंटम क्रियेट कर रहा है ताकि हम उसी डारेक्शन में अपनी ट्रेंड को प्लान करके अच्छा खासा प्रोफिट मार्किट से निकाल सके जैसा कि मैं आपको हर वीडियो में बताता हूँ जब भी मार्किट के अंदर हाई राइस की सीरीज लगती है तो उस पर्टिकलर सीरीज को हम अब ट्रेंड कंसीडर करता हैं तो यहाँ पर मैं मार्क करके भी आपको दिखा देता है गसा की आप सबरीज मार्किट को ब्रेक पर नाइज होना सब्सक्राइब करें जैसा कि मार्क करके आपको डिखा रहा हूं तो यह पर्टिकलर ट्रेंड अप्रेंड से 521 फर्टीकें रिा रहा है वो अब trend चल रहा है but question is that यह particular trend कब तक अब रहने वाला है तो basically guys यहाँ पर DAO theory का एक simple सा rule में आपको बताना चाहूँगा जब भी market के अंदर कोई trend चलता है तो bull trend में जैसा मैंने अभी आपको बता है market के अंदर high rise की series लगती है bull trend तब तक continue रहेगा जब तक की market के अंदर high rise की series लग रही है उस particular trend का fail होनी के chances तब ही होगे जब particular series break होगी तो market के अंदर अभी bull trend चल रहा है और यह particular trend इस particular trend का आपको मज़ा लेना है जब तक की market के अंदर high rise की series लग रही है चलो तो guys अब हम support and resistance के उपर discuss करता है तो first of all यहाँ पर हम resistance के उपर discuss करेंगे तो जो हमारा first resistance होने वाला है जो particular day का high है जो की 17,973 है यह हमारा first resistance होने वाला है suppose की कल market gap up open हो जाते और gap up open होने के पाद market इस particular level को break कर देता है then आपको यहाँ पर एक goal option buy कर लेना है otherwise आपको wait करना है इस particular level का break होने का तो कल के trading session में यह particular level काफी crucial role play करने वाला है इस particular तेजी को continue रखने के लिए अगर बात करें हम second resistance की जो इस particular peak का high है वो हमारा second resistance होने वाला है जो की 18,110 का होने वाला है and third resistance हमारा जो की 18,333 का होने वाला है बात करें यहाँ पर support की तो हमारा first support particular candle का low होने वाला है जो की 17,829 होगा and बात करें हम second support की जो की 17,723 होने वाला है तो कल के trading session में यह levels काफी crucial role play करेंगे आपको इन particular levels पे खास तरीके से focus करना है आपको उपनी trade को इन levels के आस पास ही आकर plan करना है in order to make money from the market चलो तो guys अब हम अपनी third point के उपर discuss करते है which is really important means की particular trend and support and resistance की हाब से हम यह पता लगाएंगे कि कल के trading session में आपको उपनी trade को किस तरीके से plan करना है ताकि आप market से अच्छागासा return निकाल सको means की अच्छागासा पैसा market से बना सको by doing option trading तो basically guys हर video में मैं आपको चार scenario create करके बताता हूँ तो basically उनी चार scenario के उपर हम discuss करता है आपको उनी के according market के अंदर अपनी trade को plan करना है अगर आपको मेरा कल वाला video याद होगा तो कल वाले scenario में मैंने बताया था अगर market gap up open होता है और gap up open होने के बाद इस particular means previous candle के लोगो ब्रेक नहीं करता है then आप एक यहाँ पर call option लेके चल सकते हो exactly market के अंदर वैसा ही हुआ जिन लोगोंने कल का वीडियो देखा होगा hope करता हूँ आपने अच्छा खासा market से आज profit आन के आओगा चलो तो guys बात करते हैं scenario number first ले suppose कि कल के trading session में market gap up open हो जाता और gap up open होने के बाद market इस particular level को break कर देता है जो particular candle इस level को break करेंगी that will be the signal candle आपको wait करना है next candle का next candle confirmation candle होगी अगर signal candle के high को break कर देती है जैसे signal candle का high break होगा वैसी ही आपको यहाँ पर एक call option buy कर लेना है और जो आपका stop loss होगा वो signal candle से 10 से 12 point नीचे की तरफ आपको अपना stop loss maintain करना है और जो आपका target होगा यहाँ पे second resistance के लिए आप अपनी trade को plan कर सकते हो अब हम discuss करते है second scenario पे suppose कि market flat open होता है और flat open होने के बाद market इस particular level के आसपास आता डोजी टाइप में candle बनाना start कर देता है means exhausted candle बनाना start कर देता है तो आपको इस particular level को observe करना है और wait करना है जब market अपने means first resistance को break करेगा उस time ही आपको यहाँ पर एक buy trade execute करके चलनी है otherwise आपको particular day के लिए trading avoid करनी है अगर बात करे scenario number 3 की suppose कि market gap down open हो जाता है और जातान open होने के बाद market इस particular level को break नहीं कर पाता है market इस particular level के आसपास आका trade होना start कर देता है means ki exhausted time में candle बनाना start कर देता है तो आपको wait करना है market particular range को break करने का जो means particular day में market ने जो exhausted candle से range बनाई है आपको उस particular range का high mark कर लेना है और low तो जैसा कि यह particular support रहेगी और wait करना है जैसे market उस particular range का high break करेगा तो जो candle high go break करेगा candle के high go break कर देती है so that will be the confirmation candle आपको confirmation candle पर एक buy trade execute कर लेना है और जो आपका इस particular scenario में stop loss होगा वो signal candle से 5 से 7 point नीचे की तरफ होगा और जो आपका target होगा वो first resistance के लिए यहाँ पर आप अपनी trade यहाँ पर एक trade ले सकते हो अगर guys बात करें scenario number 4 की suppose की market gap down open हो जाता है और gap down open होने के बाग market इस particular level को break कर देता है तो जो candle इस level को break करेगी that will be the signal candle आपको wait करना है confirmation candle का अगर confirmation candle signal candle के low को break कर देती है then आपको यहाँ पर एक put option buy कर लेना है और जो आपका stop loss होगा again signal candle से 5 से 10 पोइंट ऊपर की तरफ आपका stop loss होगा और जो आपका target होगा second support के लिए यहाँ पर आप trade लेके चल सकते हो आपको video पसंद आई होगी जितने भी doubts थे कल के trading session के regard आपके सब क्लियर हो चुके होगे और कल के trading session में आप अपने trade को easily plan करके अच्छा गाजा profit market से निकाल सकते हो so if you like the video just give the big thumbs up do like and comment and don't forget to subscribe the channel